इसका दोस्तों आज एक और नई वीडियो में आपका स्वागत है मैं हूं दीपक तो भाई आज अपनायते फिर से एक बार और खेत पर देखने के लिए कि अपनी मटर आई है कि नहीं तो आज सबैसे ही इतने जोरदार बादल हो चुकी है ऑझा ओध थोड़ी बुना बांदी भी चल रही है और कल रात में परसों रात में रात में बहुत जोर से बारेस हुई और हवा भी चली इतनी जोरदार हवा चली कि पूरी फसल एक तरफ से भिष चुकी है मिलकुल खेत म में चिबक गई है और अभी अपना मटर देखने आया थे अपन कि कतने दिन में कटे गा लेकिन आज बादल इतने जोरदार हैं कि बारश की सम्भावना है तो दिखाते हैं आपको मटर का हाल और बादल भी भाई आज सबहे के नो बजी हैं और अभी देखो आप बादल कितना जोरदार है हर तरफ कोहरा और मुदा मादी चल लए है थोड़ी थोड़ी और अपने मटर का हाल यह है देखो आप बिलकुल कटने के लिए खड़ी है बिलकुल मटर और बारस के बजाए से आप कटनी पा रही है दो दिन का मौसम बता रहे हैं अभी इस बजाए से आप दो दिन और खड़ी रहेगी नहीं तो अभी कटाई अपनी सुरू हो जाती और परसों जो हवा चली थी तो आप देखो जे जवा का हल बिलकुल जमीन में चबग गया है पूरी तरह से बहुत जाना नुकसान हुआ है क्योंकि जो गेहूं जवा जो अभी फैसल थी वो अभी फूल पर थी और उसको अभी पगने में टाइम था इस बजाए से अभी बिच गई है और नुकसान भी हो गया है और मटर का जो हाल है मटर पूरी तरह से हमारे छेत में आ चुकी है सभी के सानभाईयों की भी आ चुकी है और मसूर का भी यही हाल हो गया मसूर बिलकुल पूरी तरह से खेतों में चबग चुकी है मसूर को अभी पकने में लगबक 10 से 12 दिन का समय था और बिलकुल खेत में चबक गी है और जे मौसम खराब हो गया तो पता नहीं क्या होगा कि सर जाएगी की बचेगी अब कोई पता नहीं चल रहा भी तो अपन अभी जा रहे हैं अपन मसूर की खेत पर और अभी अपन आयते मतर की खेत पर देखने के लिए और अब जाएंगे अपन मसूर की खेत पर तो अपन आ चुके हैं भाई मसूर की खेत पर अपने और मसूर का हाल देखिए आप ऐसा है देखो पूरी तरह से बिश चुकी है और मसूर को अभी टाइम था पकने के लिए क्योंकि मसूर अभी देखो फुल लिए हुए थी और इसको टाइम था भी 10 से 15 दिन का लेकिन अभी जो हवा और बारस होई ना इससे पूरी मसूर बेश चुकी है और इनका फूल भी गिरगा है नुकसान तो हो चुका है मसूर में और कुछ-कुछ खेतों की मसूर जो छोटे कदम हैं वो सही है और अपनी मसूर पूरी बेश चुकी थी तो और य feelings लिए जाना इस बाइसे अ और अपको दाढ़ देखो आइन को आप यहांसे देखो कितनी बिचिए ये पूरी तरह से बेश चुकी है तो दिखो आप मसूर का हाल इस परकार है यहाँ पे घृत्तिकर फूरी तरह इस ह啦 हवा की बिजाए से और आने में भी दस दिन का टाइम लगेगा भी इसको और अपने बगल वाले खेत में देखो मटर का हाल बिलकुल कटने के लिए खड़ी है पूरी मटर देखो आप और अगर मौसम साफ होता तो अभी तक जे मटर कट चुकी होती और निकल भी चुकी होती क्योंकि चार-पात दिन से ऐसे पड़ी है क्योंकि ठंड भी बाप अचुकी है इस बजाए से और अभी अपनी मसूर में दस दिन का टाइम लगेगा अभी और सरसौं भी बहुत ज्या आप चलो दिखाते हैं आपको पिसी जो गेहूं का हल क्या है तो वो भी आपको दिखाते हैं हम कि पूरी तरह से बिश चुकी है किसी खेतों की कही जगए क्योंकि हवा बहुत तेज चली थी इस वजए से पहुंचते हैं पन सीद्य गेहूं के खेत पर